गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हो? अच्छे हो ना आप लोग? अच्छा बच्चों, दैनिक पठन पाठन की क्रिया में Mission Shikshan Samvad की ओर से आज हम कक्षा आठ के हिंदी के अनिवार्य संस्कृत के पाठ चार विभक्तीनां प्रयोगा को पढ़ेंगे। पहले हम इसकी हिंदी पढ़ेंगे, उसके बाद इसको हल करेंगे। पहली पहले श्लोक की हिंदी है, हिंदी अनुवाद। कुल शील सत्य बुद्धि तेज धैर्य बल गौरव विश्वास स्नेह सब दरिद्रता से नष्ट होता है। दूसरे श्लोक का अर्थ है, गुण से रूप की शोभा होती है, शील से कुल की शोभा होती है, सिद्धि से विद्या की शोभा होती है और भोगों से धन की शोभा होती है। तृतीय श्लोक, कार्यों में समान गुण से मेल होता है, हिरन के बच्चे हिरनों के पीछे चलते हैं, गाय के गायों के पीछे, घोड़ों के घोड़ों के पीछे, मूर्ख के मूर्खा के पीछे और विद्वान के विद्वानों के पीछे चलते हैं। अर्थात इसका अर्थ है कि जैसे गुण मिलते हैं उसी के अनुसार काम होता है। चतुर्थ श्लोक, जिसकी लक्ष्मी दान के लिए, जिसकी विद्या अच्छे कार्य के लिए, जिसकी चिंता परम ब्रह्मा के चिंतन के लिए और जिसकी वाणी परोपकार के लिए होती है, वह तीनों लोकों में अलंकार स्वरूप वंदनीय श्रेष्ठ है। पांचवा श्लोक, विष से अमृत ग्रहण कर लेना चाहिए, सोने को अपवित्र स्थान से भी ग्रहण कर लेना चाहिए, उत्तम विद्या नीच कुल से भी ग्रहण कर लेनी चाहिए और बुरे कुल से भी स्त्री रत्न ग्रहण कर लेना चाहिए। छठा श्लोक, हाथ की शोभा दान से है, कंठ की शोभा सत्य से है, कान की शोभा शास्त्र से है, फिर आभूषणों से क्या प्रयोजन, अर्थात धन कुछ भी नहीं है। अगला, उत्सव में, व्यसन में, अकाल में, राष्ट्र पर विपत्ति में, राजा के दरबार में और शमशान में जो साथ देता है वही सही बंधु है। अब हम इसका अभ्यास कार्य करेंगे। पहला प्रश्न है, उच्चारण करें। आप सभी इस पाठ को अपनी भाषा में पढ़ेंगे और शुद्ध उच्चारण करेंगे। उसके बाद प्रश्न उत्तर है, दरिद्र दारिद्र्य की विनश्यति, दरिद्रता से क्या नाश हो जाता है? दरिद्रता से बलम विनश्यति, बल का नाश होता है। बंध का भवती, यस्य लक्ष्मी दानाय, यस्य विद्या स्वकृते, यस्य चिंता परब्रह्मा विनिश्चय। जिस प्रकार से कि लक्ष्मी दान के लिए होती है, विद्या दूसरों को देने के लिए होती है और चिंता हमारी भगवान को सोचने के लिए की जाती है। तीसरा, स्रोतस्य भूषणा की भवति, श्रोतस्य भूषणा शास्त्र भवति, बंधः का भवति, उत्सवे व्यसने दुर्भिक्षे राष्ट्रविलपे राजद्वारे शमशाने च या तिष्ठति सा बंधवा। अधोलिखित पदों में विभक्ति को बताइए। दानाय चतुर्थी विभक्ति, वंचांसी प्रथमा विभक्ति, विषात पंचमी विभक्ति और स्रोतस्य चतुर्थी विभक्ति। पुष्प शब्द के अलग अलग विभक्ति के सात रूप दिए गए हैं। उचित रूप का चयन कर वाक्य पूरा करें। पुष्पम विकसति, पुष्पाणि आनयन, पुष्पात् सुगंध प्रसरति, पुष्पे आपणः गच्छः, पुष्पेषु मधुग्रही वा भ्रमरः उड्डयति, पुष्पेभ्यः माला आकर्षण भवति, पुष्पाणां भ्रमराः गुर्जयन्ति। प्रश्न पाँच, संस्कृत में अनुवाद करो। दरिद्रता से बल नष्ट होता है। दरिद्रेण बलम विनश्यति। गुण से रूप की शोभा होती है। गुणो भूषणीय रूपः। सोने को अपवित्र स्थान से भी ग्रहण कर लेना चाहिए। अमेधायापित ग्राह्यम कंचनम। हाथ की शोभा दान से होती है। हस्तस्य भूषणम दान। परोपकारी पूज्य होता है। परोपकारी वंदनीय अस्ति। धन्यवाद बच्चों। अगले अंक के साथ अब हम कल मिलेंगे। धन्यवाद।